दोस्तो यूट्यूब पर कोको कोला और मेंटोस से जुड़े कई एक्सपिरिमेंट के वीडियोस आपको मिल जाएंगे लेकिन क्या आप बता सकते हैं कि अगर कोई इंसान कोग पी कर मेंटोस खा लेता है या मेंटॉस खाकर कोक पी लेता है तो क्या इंसान का पेट भी कोक की बोतल की तरफ ब्लास्ट हो जाएगा तो चलिए क्यों ना आज इस सवाल का जवाब भी जान लेते हैं दोस्तो जब हम किसी कोल ट्रिंग की बोतल को खोलते हैं तो उसमें से कारबन डाय अक्साइड निकलनी शुरू हो जाती है और जब हम उस कोल ट्रिंग में मेंटॉस डालते हैं तो कारबन डाय अक्साइड के निकलने की स्पीड काफी बढ़ जाती है इन दोनों चीजों को एक साथ कंज्यूम करने से ना तो इंसान का पेट प्लास्ट होता है और ना ही इंसान की मौत होती है तो आखिर होता क्या है जब को इंसान कोक और मेंटोस को एक साथ कंजूम करेगा तो उसके पेट में कारबन डायोकसाइड का लेवल काफी तेजी से बढ़ जाएगा और उसे एक बड़ी ही जवर्दस डकार आएगी और ये कारबन डायोकसाइड शरी से बाहर निकल जाएगी यूट्यूबर कई लोग ये एक्सपेरिमेंट करके दिखा भी चुके हैं अब एक बात तो साफ है कि अगर आप कितनी भी कोक गटा कर मेंटोस चबा लेंगे तो आपका रोकेट नहीं बनने वाला